पेश है हरपाल सिंग पन्नूर अच्चत कहाणी सार दते उस दी नील कंठी लगपा गटाई हजार साल पहला दे एस कहाणी दना एक सार है सतलुज तो लेके रावी द्रिया विच का पूंखंड दे किसे पेंड विच पैदा हुई मैंनू सदे माता पिता दा दे पेंड दा दे उठे राज कर दे राजी दा नाम पत है पर लिखांगा नहीं क्योंके फजूल खिल्ला विच विवाद पैदा करकी गुणी जन रास खराव कर देने केवल सार दी कथा सुनावांगा क्योंके उस दी कथा चल दी रही है नील कंठी विछेरी दा नाम सी जस नरनिक का हुंदा सार्द खेड़ दा हुंदा सी पिच्छों जाके विदवाना ने गडबड कर दिती ते कोश्चा विच लिखिया गया के नील कंठी काश नू कहा गया के नील कंठी एसले पूजनीक सी, क्योंके सार्द नाम दे देरते दा ए बहान सी, के नील कंठी मुनुख दे उस सुखने नाम सी, जड़ा पूरा ना होया, ना होवेगा। कोश्ण दे ए सारे अर्थ किन्ने सही हन, किन्ने गल्थ पता नी। सचे है के नील कंठी एक अल्क वच्छेरी सी, जड़ी सार्द दे नाना ने अपने दोते नू सुगात वजों दिती। नाना अपनी बेटी दे प्रवार नू मैंन आया, तब शेरी दे ते सार्द दे सर्ते हाथ रख के असीसा दिंद्यां केहा। तुसी हमेशा सुखी वसो बच्चों, तंद्रोस्त रहो। द्र्यामा दा वेग ते हवामा दी चर्त तो हड़े अंग संग रहन। एक है के नाना ने पुच्चा, इस दा नाम की रखेंगा सार्द पुत्त। सार्द ने केहा, रख देता है नाम, देखो नना, इस दा सारा स्रीर तो पवर्गस भैद है, पर गर्दन थोड़ी-थोड़ी निल्ली है। लगतां दे हेटले सिरे निल्ले हन, इसनो नील कंठी कहांगी। एता अपना नाम आप रखवा के जम्मी है, दस्सो एस तो बिना इस दा नाम होर की हो सकता है। एक एंदियां सार्द ने, नील कंठी दी गर्दन दोले बामा वाल दित्तिंगां, तां उसने गर्दन उच्ची कर ले, ते गुस्से अगला सज्जा पौड पठकन लगी। ना ना हस के कैन लगगा, अजे तैन्नो ए जान दीनी सार्द। कच्चे कर विच वस्दा सार्द दा पिता कसान सी, उसको बहुत जमीन सी के थोड़ी एस दा कोई पता नी, एस अब गला जेड़ियां दा पता नी, पता करन योग नहीं हैं। इनना सारे विरतांता बगयर कम चल जावेगा, क्योंके साननु साठे नायक सार्द दा पता है। पर इस दप आवे थोड़ा है के शिलका भी खाना पवेगा, क्योंके इस उत्ते पैसे खर्चे गए सान। रिशियांने साननु दस्यासी, जदोसी कणक खान दे हां, ता ओस दे नाल उस दी तूड़ी नहीं खान दे, तो जदोसी पशुगांदी खर्ली वेच तूड़ी सुट दे हां, ता तूड़ी नाल कणक नहीं सुट दे। ए मुंडा सार्द अपने बक्की दे हानिया नलू, थोड़ाक वक्खरा सी। मा पेस वक्ते उठ दे, कुछ देवत्यां दे नाम, जड़े उन्नाने प्रोहत्तो सुने सान, गुणगणों दे, पिता पशुगांबल गेडा मार्दा, माता ना जोंदी, सार्द वी कई बार नाली जाग पैंदा, पर उदों तक मस्त लिट्ट्या रेंदा, जदों तक मान मिगगा दोद दा कटोरा पला के, ना कैंदी, चिडियां मोर तितर बटेरे, सब जाके कम्मी कारी मिकल तुरेहन, तुम भी उठ सार्द पुत्तर, देखता सही, गलेरी उच्ची उच्ची, उन्ना बच्यानू चिड कांदेर लगी है, जड़े ज़े जगे नहीं, पौफ ट चाले तो पहला, पिता बर्दांगाल हाल पंजाली पाके खेत चला जान्दा, ते सूर्ज चडण नाल सार्द गल्ण विच खेड़न निकलदा, सार या खेड़न नालों उसनू द्रकता उत्ते चड़न उत्तर दी खेड़ पसंद हुन्दी, पर निका सार्द अपनी बचेर चार नवास्ते भी जान्दा, माने केहा, तु न्याना नहीं सार्द, होन खेत रोटील जान जोग्गा हो गया है, जा पिता नू खाना को आके आ, कामा गटा रहां ते बच्चियां दिया चीकां दा राम रोला, कम्मी लगगे बंद्या नू ठक्करना दिन्दा, एक दिन प साल दा हो गया है, सार्द, तेरे बक्की हानी पशू चार दे हन पुत्तर, तेरा चाच्चा जड़ा पाली है, होन हाली हो जावे, ते उस दी था तू पाली हो में, ता अपनी फसल होर वदिया होगे, आन्नता न विच बद्धा होगे, सार्द दा दिर्ता करदा सी, के फटा आक ना करके खड़ा चुडाल वे, पर उसने नीमी पाके एसली हां कर दिती, क्योंके उस दी नील कंठी भी इनना बक्की पशूगा नाल चरया करेगी, जिड़ा पाली सार्द दे पशूगा बिच पशूर लाके चार दा, उस दा नाम सी पुबान, पुबान ने एक दिन प कहा कर दिये, देवत्यां दा नाम लमा, पर फालतू गलना हन सब, जे देवता किदरे है भी पुबान, ता उसनों कहीं सार्द दा नाम लिया करेगा, ता सुख पाएगा, मैं उस नालों के में कट हां, हो सक्दा उसकोल मेरे पिता नालों थोड़ी कर जमीन वद्ध होवे, शैद उगणी होवे, की पता, पर मैंनू एस गल्दी की परवा, जे उसकोल सौ मज्जां गामा भी होण, ता भी नाओ मेरे जना तेज दोड़ सक्दा, ना मेरे जना तिखा तैर सक्दा, ना द्रखते चड़ सक्दा, जे कोई सहारा देके चड़ा आदे वे, ता उत्तर नह सक्दा, इस गल्दे सारे सत्थी हस पे, ते पुबार ने कहा, तेरे जिनने बेरते चिबड़ भी नहीं खा सक्दा हो, सावध ने कहा, खा ता लेंदा हो ना, पर आप तोड नहीं सक्दा, लोक उसनों खुआ प्या जान, ता खा लेंदा, नहीं तब इठा है, मैं मानाल अंदर चला जान दा हां, मान खान चीजां उसके रख के मत्था टेक के आ जान दी है, ता मैं पुछ दा हां, अज देवता बमार है मान, जो खा नी रहा कुछ, मान चड का दिंदी है, फेर सार्द नू पुबान आख दा, दोड सार्द, दोड ओ देख वैड की किनी दूर न आख दा, गामा नाणों मज्चा चारनियां बढ़ियां सोखिंगा हां, सारा देन पजाई फेर दिंदी हां, गामा सान, जे किते वच्छे न दिंद गा हुंद गा, मैं न नू करना बढ़न दिंद, एक दिन पुबान ने केहा, साठा नगर देव किनना क तकड़ा होवेगा पला तेरी ख्याल विच सार्द, सार्द ने केहा, जिनना कोई के ओखा सकदा है, उनना तकड़ा हुंद है, तु पहला ए दस, ओ किन्ने कड़े के ओदे पीनदा है हर रोज, पवार ने केहा, नगर देव पर तना लोक कच्छी लसी पेट कर देहां, कदी थोड़े एक चाव उस दी खुराक देखके एहो साब बन दे, सार्द एहो जियां गल्ला करनाल, तैनू पाप नी लगगेगा, पुबाण ने केहा, होर की लगगेगा सानू पाप तो बिना, स्राप लगणगे जा पाप लगणगे, आम थोड़ा लगणगे सानू, बड़ी मेंत कर देहां, ता पवित्तर रेंगे, सब किस्मतानियां गल्लाहन पुबाण, एक दिन वट्ट उपर खुलोते हां, सोटी उपर ठोड़ी टकाई, पुबाण ने पुच्छा, तेरा नाम सार्द क्यों है प्रा, इस दा की अर्थ है, सार्द ने किहा, मैं मानू पुच्छा सी, उसने दस्या, सार्द ने रुत्ते पैदा होया सी, इस करके नाम सार्द रख्या, सार्द दा अर्थ हुन्दा सार्द दा, पर जे मैं गर्मियां दी रुत्ते जम्मिया हुन्दा पुबाण, ते फेर भी सार्द नाम हुन्दा, तां की फर्क प्रणा सी, कोईल नू ते मेरी नील कंठी दो में ठाठ नाड अस देते पशुंगा दा मोडा लोग एक दिन ताजे वाहे खेत दी सलभी मिट्टी उपर बेठे रुट्टे खांदे पिता ने किहा बुढ्ड्या नाडों जो अन्ना दी अकल तेज दोड़ दिया सार्द तैनुक सवाल पूछदा है उस किकर नाड मज ब बता है जेड़ा हिस्सा इस दी गर्दन नाल लाटकर है ओस दी भी कोई अड़ी तुट्टी होई नहीं फिर संगल तुट्ट की में गया सार्द मैंनों पता नहीं लागदा है इस दा सार्द ने कहा जेड़ी अड़ी तुट्टी जियो उसे हिस्से नाल रह जांदी तुट्ट्टी होया टुकड़ा भी डग पया किते एसली दो में टोट्टे सावत हन तुट्टी अड़ी खेत विच गुम हो गई है मिल जावे ता मिल जावे गई ता गई समझो पिता ने थापी जिती ते कहा तू अकल मांदा सार्द सार्द ने कहा कुछ और लोग मेरे त पा कल्ले ने चोगले इसी ता तुसी खोश हो के दो महत्ता नाल एस विच्चों एक भड़ा रोग पर के अनाम वजो गेता मैं दुकान दार तो इस बदले बदाम गरी मंगी दुकान दार ने पूरी लप पर के गरी मेरी चोड़ी विच पा दूती मैं सोच्या पुवान नाल रलके खा मांगा क्योंकि ओ मैंनू कई कोज खान नो दिन दार इंद है पुवान अपनी पूवान अनुमेलन गया कई देन न परत्या मैं गरी कपड़े देक टोटे विच बन के उच्ची आले विच रख लुके इक दिन बैठ्यां बैठ्यां दे मैं सोच्या चलो जिन्नी मेरे पा गंच सी ओही बचनी सी होन पुवान नू रिकन दी थां खाई लेंदियां की पताओ कदों आएगा इक गरी मुँच पाके चवाई ता इन्नी कड़ी के दाड़ के थुक्ण गया करली करके मुँच आपकी ता निक्की निक्की दंदी वड क़िवा पता अंव शूगर नाड़ा जो गताओ के इतडी थिएगा, केड़ी रुषट खाण गया केड़ी नहीं मिठे दान्याअ दे कपड़े ठाड़ी खूली पचे पैस अ उन्न विक्चों केवल सफैद है साख़दा उन्नने ओस देंदा में सोच़दा है पिता जी कि आदमी जिनन अपने अपनों स्याना सम्झह दहे है अउनना स्याना है श्पीता विशन के पर्सान होला दे कहनं स लगा तो वहारा साल हो गया शारध तेरे वारगे होना हर बच्च पर विच बेशक सानू तेरी बड़ी लोड है पर जे तू विद्याहासल कारल में तसा डानपड़ां दा खांदान बड़ा इजद्दार हो जागी। मैं सुनेया हैं जे मेंत कार्णता हालवाकां काम्या मजदूरां दे बच्चे ब्रह्मन पुत्रां तो अग्ये लांग जान। की पता अपने उपर देवते करपालू होई जान सार्द। सार्द ने कहा जो आग्या पिताजी। पिताने का राके सार्द दी मानों कहा कि अउधी पूर्ण मसीदे देनों विद्या प्रापत करण ले सार्द नू जंगलां वेचे शडण जाना। माने नहां कीती ना ना सार्द नू पेजदे के न कार कर दे पता न लगा की कही। चुप चाप कमकार कर दी रही। अना आज विच्छो रोड चुगदी चुगदी ने सुच्या के चलो ता कि यजे सार्द बिना कई दिन देलनी लगोगा। केड़ी माएं जड़ी कुछ देन रोण तो उन पिच्छो चुप नी कर दी। इस नेक कमली उसनु जान देना चाहिए। सुनिया विद्या प्रापत करना बहुत वड़ा पुनकार जाय। पूर्ण माशी तो पहली रात सार्द ता आम देना वांग जल्दी सौंगया। पर माँ ते पिता सौं ना सकी। अधी रात माँ मंजे तो उठी ते एक्खा पर केकैन लगी। सार्द दे किता। सार्द नु पेज के की करांगे सी उस्विन। प्रवत ने दस्या सी क्यों थे कही साल रहना पवेगा। पिता जे मजबूत ना होवे ताद भी सक्त जान बढ़ना पेगा। इसलिक खुरा मार के पहला गाल साप कीता। फेर केहा सार्द आम मुंडा नहीं है। लगदा देवतेसो पर द्यावान हन। की पता ओ होर बहुत सार्याली कल्यान कारी होवे। की पता साड़ी किसमत वेच पन लिखे होन सार्द दी मा। मा ने इशनान कीता। ताजी मिट्टी गुन के गोल दैरेदी शकल बनाओ देया। थोड़ी कतार तीलिपी। एक कोरे कपड़े विच अठा बन्या, दुज्जे विच गोल। एक चक्रीके ओधी पर के ये सब को इस ताजे लिपे के रिवपर टका के मत्था टेक्या। फेर सार्द नू इशनान कराया। सर्गी विळे पिता पुत्तर पोटल्या समेत जदोकर उबार निकल लगी। ता मावी नाल नाल तुर्पे। पिता ने मुड़ जाड़ी इशारा कीता। ता माने इशारे जहे नाल ही उत्थोंक तक। अबादी दी जू आगी। ता सार्द ने माने चारनी हाथ लागी। माने पुत्तर दे सर्थे हाथ ना रख्या। पर मुहों असी सन अप्ट नाल ही। बापस परतन दी थां चुन्नी दी एक कन्नी दंदां बेच दवाई। उदों तक सार्द दी पेठ देख दी रही। जदों तक को दो में डंडी दा एक मोड और का रुखा उले नहीं होगे। सार्द ने पिछे मुड के नहीं देख्या। सार्द दी मान तीमी तोर तुरती कर पती। कर जाके चुग आठ नाल लगके कुछ यों बुड़बडाई। मेरा सार्द मेरा सोना सार्द चंदन दाए भूटा जिसना कर मैं क्या करता सी। होन जंगल नू सगंदत करेगा। कदों बापस आएंगा ओ मेरे सार्द बच्चे। जदों आएंगा तेरे गाल विच्छ हंजुगा दी माला पामागी। ये कहके उचली रोई। होन अप्पा किस रिशी आश्रम में जा मांगे पिता जी। जांदे जांदे सायद ने पुछ्या। अप्पानू की पता पुत्तर तुर्दे चल देया। इनना पक डंडिया उपर तुर्द्या तुर्द्या जित्थे कोई रिशी दिसया उठे रोख जा मांगे। जंगलां बेच ताप करन गए। सारे ही सादू नेक होंदे ने। साब दे साब वेदवान। जे नेक ना होंदे ता सड़े बरगे पापिया नाली रेंदे। इत्थे साब पूजनी खान जंगल मुच यो निकिंगा मोटिंगा गल्ला कर दे सिरा उपर गंडड़ी चुकी वो बहुत दूर निकल गए। पिता दी निगाट डंड़ी उपर सी परसार्द सज्जे खब्बे साब कुछ देखला होया जार्या से। एक था पिता दा कोट के हाथ फड़ रोक देयां अपणी अखनेड़े उंगल करके होली देकी बड़ी दबी वाज वेच क्यां। ओ देखो पिता जी उदर देखो और यहां महां तमां। पिता हस पियां। ते कैन लगगा तू इस तरह अशारा कीता है सार्द जी में चाड़ी वेच छुपया तैनू कोई शकार लब गया होवे। तू ता शेष्ट लाज तिया उदर। सादो नू देखन सार पहला मान बेच पढ़नाम करो। फेर बोलना रही। सार्द ने कहा। ये सबता होडी होडी सिखांगा पिता जी पर ते अन्नाल देखो ता सही ओस दियां अक्खां किमें दागरियां सान चीते वांग। पिता ने कहा। पेंडुमा अतेशकार्यां दी बोली पुलन बेच तैन्नू समा लगगेगा सार्द कट बोलेंगा ता ठीक रहेंगा। होडी होडी दोमें जने महात्मा ने जदीक पुझे। सिरां उप्रों गंडा उतार के पत्यां उपर रख्यां ते जोडें उतार के प्योप उत्तर ने सादू दे चर्णी हत्ला। सादू ने सुखी रेन दी असीस दिती पिता ने कहा ये सार्द है बबा अग्याकारी है इसनों अपने चर्णी लओ की पता कोई अखर ये सेख जाए महाराज रिशी ने पुच्छा सार्ददा की अर्थुन्दा पुत्तर सार्द ने कहा सार्ददगा विच जम्यासा सार्द कहाया रिशी ने कहा सर्षबती दे हाथ विच फड़ी वीना नूबी सार्द आख दे हन पुत्तर गजवदा साज है महीन तुनावाला मिठा साज देवते एही साजवर्त दे हन सार्द ने कहा पर मैं हुने सिद्धा पिंडों आया हां बबा एस करके अजे ता पिप्पल दे पत्ते नूँ गोल करके बणाई पीपनी हां केवल अजे मेन कोज नहीं हो दा मैं बीना नहीं देखी सार्द दी ए गल सुनके महात्मा मुस्कराया ते के हां पर इत्थे जीवन बहुत कठोर है सार्द पेंड खान दिया बंदशा हन बद सौन ते वद बोलन उपर पवंदिया हन रिशी जन तंग कर दे हन की तु रह सकेंगा एस तरा दी थां सार्द ने कहा मैं पशू चारदा चारदा तो हड़े पास आया हां महराज पच्ची गावाँ चार सकता हां राम ना जिड़ा पच्ची गावाँ चार लवी ओ पंजा रिशी चार सकता है कि ये थे पंजा तु भी बद रिशी हन महराज रिशी हस प्या पर पिताने को रिशी पूज नी खान सार्द ने क्या आज ता आया हाँ पिता जी जे मेरे बोल पहलों ही ठीक होंदे ता इत्थे की करना होंदे अप्पा आजे मैं छोटा हाँ मेरे शब्दानु तो उनी दी अगवेच सुट के लाल सुर्ख करके चंडन गे बबबा ता कुछ बोल सिद्धे हो जानगे अप्पे रिशी ने पुच्छा तू अपनिया शामा कि में कबू करेंगा पुत्त सार्द ने क्या मेन्नू एस बारे कोई पता नी महाराज मेन्नू ता केवल एन ना पता है के गामा ते मज्जां खुलिगा चट देन्या हों दिया हन ते बच्छरू कट्रू बनने हों दे हन क्योंके राज जान तो बाद भी बच्छरूंगा नू पता नी हों दा होन गांदा खेडा चट देना चाहिए उच अंबड़ई रहन दे हन सो बन्णे प्रेंदे हां गामा मज्या इनगा सियानगा हुदगा हां के रज के छामे बैठ जांदे हां इनाख जानता हां हाल की तु कदी विदवान नादे परवचन भी सुने हां सार्द सार्द ने क्या केवल एकवा नार्दे पेंड विच मेनू पिता जी लेगे सन वेदवान ब्रह्मन आये सन त्या अनल सुनता रहा पल्ले नी पई कोई गाल पर वचन करदे होई ओस परकार सोने लगदे सन जिमे रजिगा पुझिगा गावा छामे वेठिगा उगाली करदिगा पलिगा लग दिगा रिशी नी किया पर इत्थे कई देन बगयर कोई खाद्यां बीच जान दे हन पुत्तर दढ़ी नी मेल नगे थी ओक्खा हों एंगा बहुत पुत्तर चुप प्रहा तां पिता बोलिया एस दी उमर पा में छोटी है महराज पर हटी तकड़ा है इस दा नन्ना इसनों सोने विचेरी दे गया उसनों प्यार करदा सी जदों कदी वाज मारदा नील कंठी तो इस पास चुंगिया पर दियांगी इस दी हथ चट दी खुशी नल बार-बार पौड जमीन ते पठक दी उदों दस साल दासन की ओड लगी जही ओड के एक दाना करना रहा सो दागर गड्यां विच दाने वेच्चन आये ता उन्ना ने मजगा लें तो इनकार करके नील कंठी मंगले सार्दकार नहीं सी सोचे इसनों मनाल मंगे ओस वटे नाज लेलिया करा के इसनों पता लगा ता रज के रोया ते रोटी खानी छट वेती एक देन दो जद रोटी ना खादी ता माने मनोरण दा यतन किता सार्द आखी गया यह अन नहीं है यह ता मेरी नील कंठी है मैं नील कंठी नहीं खा सकता तुसी पपी जहा कर सकते हो एक खेतन विच फिरदा फिरदा बेर खालें दा गन्य चूप लेंदा, गोलां खंदा, मज्जांदा दोद्द चुंगदा, पर चार महीं ने तक, जदों तक सड़े खेतां बिच, सड़ी फसल नहीं पकी, अनकर नहीं आया, इसने दाने वाल देख्या तक नहीं, सार्द ने रोज पर शब्द नाल किया, तो नो नील कंठी दी गल करन दा ह आक नहीं है, पिता जी, मैं उसनों पो लिचुक का हां, किन्ने साल बीत गए, मैं उस दा कदी नाम लिया मुड के, जो मेरी हंदी, तो मेरे पासों जा नहीं सी सकते, गड़्या वाले जाहल सुदागरां दी किस्मत विच सी ओ, जैस कसान ते सुदागर ने नील कंठी नू दाने आंदे वराबर समझे, मैं उनना दी स्यान पर बारे कोज नहीं अखांगा, मैं नू ता इनना पता है, कि कई महीं ने जैन नहीं खादा, ता मैं मर्या नहीं सी, पिता जी, तुसी भी जेंदे रहना सी मेरे वांग, तो हाड देते मेरे विच्चे फार्क का है, पिता कि तुसी केवल तद जेंदे रह सकदे सी, जे नील कंठी बगले नाज प्रापत कर दे, मैं नील कंठी बगयर मर सकदा सी, जे कि ते पुवान मित्तर मेरे नाज हर वक्त ना रहेंगा, उस सिद्धा जेहा लगदा है, पर उस पास किसे नूंतरवा आस देंड ली, थोड़े जेहे ताक्तवर बोल हन, मैं नील कंठी पुल लगया होया हां पिता जी, तुसी उस दी गल क्यों छेडी, एक एके सार्ड खूब रोया, उस दीए गल्ला तो डिख दिया हन जुमा दिया तारा, जदो पिता तो ना थमिया गन्या, ताम हाप माने दलासा बिता, सार्द रु ना मिले, का आखा लगो, नंगे रह लगो, पर जे सुदाग्र अलबा पैगया, ता नील कंठी नहीं रेंगी गिंगा कसान ना पास, इनने नू कुछ जवान वद्यार्थी उत्थे आगे, जंगल विचाई नमे मैं मानना नू पणी पलाया, बता बर्न शांत हो गया, ता रिशी ने कहा, मेरा नाम गुरोचन है सार्द पुत्तर, रिशी अते वद्यार्थी मेरा अधर काती है, पर मैं छोटे बालकानों विद्या देनी छड़ी होई है, ता भी मैं किसे होर सतकार जोग रिशी पास तैननों पे जंग हाँ, सार्द ने कहा, जिमें हजार गावा विच्चों वच्छा अपनी मानों लब लेंदा है, सैंकडे देशां अते लखां जुना वेचपा में कोई जुना मर्जी छुपदा फिरे बाबा, उसदे कर्म उसनों लब लेंगी, एक है के सार्द ने अपना मत्था, गुरोचन दे चरना उपर टका ते केहा, मैं तो हनु लब ले आ है महराज, मैं होर किते नहीं जामागा, मैं तो हड़े तो विद्ध्या प्रापत करनहित जर्म ले आ है, ते की पता देवत्याने मेरे लई ही संसार विच्चों अनु बेज्या होवे, ते बाकी लोग भी लाब उठा रहे हों, हों तुसी म तेरे पूजनेक गुरु हो बाबाजी, मैंनु दिख्या दो, गुरु गुरो चनने, पितानु बापस तोर देता, ते शीशानु क्या हा, नमा आया अतिथी आम वद्यार्थी नहीं, हुने जाके वामदेव जी, अत्री जी, विश्वा मित्तर जी, ते गार्गी जीनु मिल ते प्रार्थना करो के ओ साड़े आश्रम वेचे चर्ण पाउं, उन्ना दे वद्यार्थिया नूवी नमंत्रन देना, संध्या तक साब आगे, चारे पासे मंगल ही मंगल, अपो अपने असना ते बैठके, ता गुरु गुरो चन बोले, जिनना दे चर्णा दी तो उर्तक दीरां बदल देवे, हे पूजनीक महारिशियो, हे विद्वता दे पुंज विद्वन्नों ते प्यारे सिख्यार्थियो, साड़े पास अज दूर द्राडे पेंड़ दा एक अबोध बालक आया है, जिसने उसनू देख लया है, जिसनू देखन दी लालसा छाती बिच दब गुरोचन ने साड़नों अपने असंदे नजदीक बठा के, खौली देखे केहा, कुछ गला नील कंठी बारे सान्नों सबनों दस पुत्तर, साड़ने केहा, मैं पिता जी अग्गे वी बेंती कर चुक कहा महराज, के उस दे गाल ना करो, ना सुनो, ओ सुन्दरता मेरे वोल रहीं, तो हाननों उस्तरा दिस नहीं सकेगी, जिमें मैं देखी, ते जे मैं उसनों उस्तरा ना दखा सक्या, जो ओ सी, ता मेरियां अक्खांत्रया हो जान गिया, अज मेरा पहला दिन है, एसली एक वी अप्शग नहीं होना चाहिएगा, महराज, घार की पुछन लगी, त तूं अपनियां अखाना देख्या उसनों सार्द, जी हां तक की रंगरूप सी उस्तरा, सार्द ने कहा, तो पवेचे चमक दी बरफानी, परबत लड़ी वर्गा सफैद रंग सी, ते इनना परबतां उपरले निर्मलकाश जही उस्ति घर्दन, उस्ति कदमां विच्वी म महा साग्रावर्गी मिलत तन सी, बस होर कुछ ना पुच्छो, विश्वा मित्तर ने प्रशन कीता, की तो उसनों शोहा भी सी कदी, सार्द ने कहा, छोहा, मैं हारोज उसने गालनों जाचम बढ़ता सा, एक एंदियां, फिर सार्द दियां अख्वा पराइन्या, तां गु ठीक कीता सार्द, जो एथे आया, असी तैनों शब्द सखावांगी, तां के तुम ओदा सोना वर्णन करें, तैनों स्रोद सखावांगी, प्यारे सार्द, कदी-कदी ओसनी मुहाब्बद गा के दसी जान दिया, तुछोटी उमर विच, ओ कुछ देख चुका हैं, जिसनों देखना आम खास देवस दी गलने, तुछ अड़ेली सतकार योग हैं सार्द, नील कंठीक कोडी दा नाम सी, इस गल दा पता कट लुका नू, देवते रूप बटाव टाके अपनी अमर अनांत सुन्दरता परगट करके, किसे वरले नू निहाल कर देहां, जस दी गल चेड सार अखा नाम हो जान, ओ सुन्दरता केवल सार्द दी किस्मत विच लिखी गएं सी, हे सजनों ते वद्यार्थियों, आओ, होन सारे उस देवते दी इरादना करिये, जिसने एक वार अपना नाम नील कंठी रखवाया, सार्द दी साथी लेखके, मैं अपने मित्रां दी अब विच्च सुनाई, ता सुधा करजी बोले, यह साच नहीं, एक एवल कहा नहीं है, सार्द कदी नहीं होया, ना उस दी नील कंठी कदी होय, यह सब मित्या है, पर वार करजी बोले, पायो, मित्या पत्रता अशी सारे जने हां, ओ सार्द जिस दी साख्यी बढ चुकी है कि यो मिथ्या है, कि असी मिथ्या हाँ, जिनन दी कोई साथी ना कदी बढ़ी ना बढ़ेंगी, बेदवियास ने कहा, हे कथाकार सार्द दी कहानी चलेगी, जड़े कैनगे सार्द कदी नहीं होया, उनननु कहीं के फिर सार्द कदी नहीं मरेगा, क्योंके जो जमदा नहीं, वो मर्दनी, जड़े मननंगे के सार्द नाम दा एक कसान पुत्तर कदी होया सी, उन्नानु कदी कदाई नील कंठी दिंगा टपा, वश्य सुनाई देन गिंगा, अपा नील कंठी दा नाम लेके शांती पाठ करिये।